नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आप लोगों का, हमारे आचार जागिंद्र विस्टा चैनल में, इस पोधे के बारे में आयरुवेद के ब्यास मूनी ने कहा है, कि अकेला ही सव हाथी जितना बल दे सकता है, जीवन की दसा ही पलट सकता है, अतिधनवान और यवनवान वना सकता है, दोस्तों ये पोधा आपकी रात को हशिन कर देगा, इसका एक पत्ता खाते ही आप रात भर कुष्टी खेलोगे, ये हमारे नीचे वाले हिस्से पर गजब की गर्मी पैदा करता है, मर्दों के लिए ये एक पावरफुल टोनिक है, दोस्तों इस पोधे को आप लो आप लोगों ने हमेशा नजर अंदाजी किया होगा, लेकिन यकीन मानिये दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप इस पोधे को कभी भी नजर अंदाज नहीं करेंगे, कभी भी इसे उखार कर नहीं फेकेंगे, इस पोधे को बहुत ध्यान से देखें, इस पोधे आपके जीवन को शुंदर बना देगा आपका जो भग है वो भग का साथ मिलेगा शुक्षम्रद्धी आपके घर पर आएगी और अगर आपको कोई भी रोग है वह रोग आपसे दूर चला जाएगा दोस्तों ये पौधा नहीं है इसको भारती पुरारों में यानि कि एक डा प्यरा अंदाज नहीं करेंगे और नाहीं से उकार कर फेकेंगे लेकिन आज की बाद आप ऐसा विलकुल नहीं करेंगे क्योंकि इस वीडियो में हम इस पौधे के बारे में वह आपको जानकारी देंगे जो आप लाखों रुपए खर्च कर देंगे करोरों रुपए लेकिन इस वीडियो अगर आपने देख लिया और इस पौधे का सही से इस्तिमाल समय पर कर लिया समझ कर कर लिया तो आपको आपके जीवन में लाखों रुपए का फाइदा फ्री में मुप्त में मिल जाएगा दोस्तों अगर आप लोग आईरवेद पर जरा सा विश्वास रखते हैं तो एक बात समझ लेजे हिंदू पुरार के हिसाब से आईरवेदिक तरीके से इस पौधे को एक हीरा माना गया है इस पौधे की जल को एक हीरे का सुरूप माना गया है आपको बता दे कि आप अगर अपना पूरा जीवन भी लगा देंगे तो आयरवेद की भासा को समझ नहीं पाएंगे धन है उन लोगों का उन गुरुओं का जिन्होंने आयरवेद को इतना आसान कर दिया इतना सरल कर दिया कि आज भी आयरवेद हमारे भारत के काम आ रही है दोस्तो भारत में आयरवेद को इज्जत बिलकुल नहीं है लेकिन आपको बता दे कि चाहे योग हो चाहे आयरवेद हो बिदेसी लोग उसका पूर्ण रोप से इस्तमाल करते हैं बिदेसी हमारे ही जानकारी लेकर यहां से जाते हैं और उसका पौन रोप से इस्तवाल करते हैं और अपना शुक में जीवन जीते हैं इस पौधे को कभी पानी की जरूरत नहीं होती यह अपने आप अपना रास्ता बना लेता है अपना रास्ता ढूर लेता है और रुख जाता है और अगर आपने इस पौधे का उपयोग सही त तो इस पौधे में दिब दाकत होती है, ऐसा हिंदु पुरारों में भी लिखा है, जिसे आपके घर में अगर कलह कलेस होती है, वह चली जाएगी, आपके घर में भूत प्रेत है, वह भाग जाएगा, इबन धन के आने के कई राश्ते खुल जाएंगे, सबसे पहले आप इसमें बल होता है, मर्दों को बल देता है, औरत को खुश करता है, मर्द के द्वारा इसको खाने पर औरत संतुष्ट होकर आनंद दायक जीवन का अनुभय कर लेती है, आपको बता दे कि अगर आप किसी बीमारी से जोज रहे हैं, आप सरीर की प्रोटीन की पूर्ती के ल जो होता है, उसको मर्दों के लिए काफी ताकत भी मानी गई है, आईरवेड के हिसाब से आपको बता दे कि कई लोग अपने जीवन में इसलिए परिसान होते हैं कि उनके घर का महौल अच्छा नहीं होता, अपनी पत्ने से उनकी लड़ाई जगरे होती रहती है, उसके लि देखने हुआ, इस छोटे से फल कई तरह की खूबिया होती है, ये छोटे से दिखने वाले फल में भी भरपूर मात्रा में ओशदी गुर मौज़ोध होते हैं, गला सम्मंधी कई परिसानियों के काम आशकता है, गूलर फल में प्रोटीन, कापर, आयरन, पोटेसियम, मैग लाब हमें देखने को भी मिलते हैं, तो अगर आपको इसका फल मिलता है, तो तीन से चार फल रोज खा लीजे, इसके फल को आप अच्छे से धोकर साफ करके ही खा, खाया कीजे, आप यकीन मानिए ये आपके सरीर में ताकत देगा, ताकत को बढ़ा देगा, मधुमेही में यानि कि डाइवडीच का इसतर कम करता है, कबज को दूर करता है, दस्त को रोकता है, और कमजोरी दूर करता है, इस पौधे में दस हाथी का बल होता है, दस घोडों के बराबर बल खीच लेता है, इसकी छोटी सी जड़ को पहले आप निकाल कर धूप में शूर के सीधी ध सास्त्रों में लिखा है कि गूलर ब्रिक्ष में और तुलसी में साक्षात नर्शिंग देवस्री हरी विश्वों और माता लक्ष्मी वास करते हैं इसलिए जिसके गले में भी यह जर होती है गूलर की जर तो मृत्यु के बाद उसे नरक नहीं जाना पड़ता वे भगवान के लडाई जगड़े होते रहते हैं तो आपको बता दे कि इसकी तीन पत्या लीजे और घर की कोई भी आलमारी है चाहे लकड़ी की हो आलमारी या फिर लोही की हो एलमोनियम की हो उस आलमारी के उपर इसको रख दीजे और रखते समय ओम नमो भागुते वाश्दिवाय नमा जरूर देखेगा आपको इसका बहुत अधिक लाभ मिलेगा नाकरात्मक ताकत जो है आपके घर में होगी निगेविटी जो आपके घर में होगी वह आप वो अपनी आप जाने लग जाएगी आपके घर का महल बहुत ही अच्छा हो जाएगा आप अगर छोटी छोटी बात पर अपनी अरधांगनी से अपनी माता-पिता से बहस हो जाती है वे बंद हो जाएगी। पर अपनी में लगा हुआ थोड़ा सा सिंदूर निकाल कर इसमें डाल कर घर के मुख दरबाजे में बान दीजे और रोज इस पोटली की पूजा कीजे इसके नाम की एक दीपक सुन्दर यानि कि सुबह साम जलाया कीजे रोज आप यकीन मानिये अगर आपको कोई भी ऐसी ब अदत करेगा और ये बाते हम ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं गूलर पौधा हिंदू पुरार के हिसाब से एक हीरा डायमेंड पौधा है दोस्तों आप अगर लाखो रुपए भी खर्च कर देंगे आपको ऐसे जानकारी कहीं भी जानने को नहीं मिलेगी दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को सेर करिएगा और चलो को सब्सक्राइब करके वेल आइकन जरूर दबाईएगा आपका दिन शुब हो धन्यवाद